इस समय पूरे देश में वेल्थ टैक्स की बात हो रही है, संपत्ति पे कर लगाने की बात हो रही है, विरासत के ऊपर टैक्स लगाने की बात हो रही है। पहले मनमोहन सिंह जी ने बोला था कि देश के संसाधनों पर पहला हक माइनॉरिटीज का है, माइनॉरिटीज में भी सबके नहीं बल्कि मुस्लिम्स का पहला हक है। उसके बाद Rahul Gandhi जी ने बोला हम पूरे देश में सबकी संपत्तियों की जांच कराएंगे और जिसके पास ज्यादा होगी उसको ले लेंगे और लेके बांट देंगे। राहुल जी के गुरु सैम पित्रोदा जी, जो कांग्रेस का मैनिफेस्टो बनाने में बहुत बड़ा योगदान करते हैं, वो कह रहे हैं कि एक अमेरिका, यहाँ भारत में वेल्थ टैक्स लगना चाहिए, विरासत टैक्स लगना चाहिए और जो माँ बाप संपत्ति जमा करते हैं वो पचास परसेंट ही माँ बच्चों को मिलना चाहिए, बाकी पचास परसेंट सरकार के पास आ जाना चाहिए। लेकिन भारत में दस टैक्स तो पहले से ही चल रहे हैं। भारत के संपत्ति पे अल्पसंख्यकों को दर्ज पहला हक देने के लिए दस कानून है, एक दो नहीं दस। सबसे पहला जो कानून बना वो अठारह सौ चौरानवे में बना। अठारह सौ चौरानवे में एक लैंड एक्विजिशन एक्ट बना था और उसके अंतर्गत भारत में हजारों एकड़ जमीन दिया गया, मिसाल दिया गया, स्कूल खोलने के नाम पे दिया गया, कॉलेज खोलने के नाम पे दिया गया, हॉस्पिटल खोलने के नाम पे दिया गया, निन्यानवे साल के लीज पे दिया गया। पूरे देश में सिविल लाइन बनाई गई, सिविल लाइन में पर्टिकुलरली सारी जमीनों को मैक्सिमम एक कम्युनिटी को दे दिया। ये काम किया अंग्रेजों ने। उसके बाद अल्पसंख्यकों को विशेष दर्जा देने के लिए, अल्पसंख्यकों को ज़्यादा संपत्ति देने के लिए संविधान में एक आर्टिकल जोड़ा गया था नेहरू जी के द्वारा, उसको कहते हैं आर्टिकल तीन सौ सत्तर। तो इसका जो आर्टिकल तीन सौ सत्तर है, इसका जो मूल उद्देश्य था, इसका यही था कि संपत्ति पे विशेष अधिकार मिलना चाहिए अल्पसंख्यकों को। इसके साथ एक आर्टिकल पैंतीस ए भी जोड़ दिया गया था। अब ये दोनों आर्टिकल तीन सौ सत्तर और आर्टिकल पैंतीस ए खत्म हो चुके हैं। इसी तरीके से भारत में अठारह सौ उन्नीस सौ चौवन में एक कानून बनाया गया नेहरू जी के द्वारा, उसको कहते हैं वक्फ एक्ट। ये वक्फ एक्ट पहली बार बना उन्नीस सौ चौवन में। बनाया किसने? नेहरू जी ने। उद्देश्य क्या था? भारत के संसाधनों पर पहला हक माइनॉरिटीज को मिले और सारी माइनॉरिटीज को नहीं, केवल और केवल मुस्लिम्स को मिले। नतीजा क्या हुआ इस कानून का? हजारों एकड़ जमीन वक्फ बोर्ड ने इकट्ठा कर लिया। यह कानून उन्नीस सौ चौवन बनाया नेहरू जी ने, वक्फ एक्ट। इंदिरा जी ने और मजबूत किया, राजीव जी ने और मजबूत किया, नरसिंह राव जी ने और मजबूत किया, मनमोहन सिंह जी ने और मजबूत किया। नतीजा क्या हुआ? वक्फ बोर्ड के पास हजारों एकड़ जमीन है। तो कानून लगातार बनता रहा, कानून बनता जा रहा था, बनता जा रहा था। उसके बाद भारत में फिर क्या हुआ? पैंतीस कानून पैंतीस कानून टोटल भारत में बनाए गए। किसके लिए? मठ मंदिरों के लिए। मठ मंदिर, मठ मंदिरों को कंट्रोल करने के लिए पैंतीस कानून। एक भी कानून नहीं, एक भी कानून नहीं, एक भी कानून नहीं, एक भी कानून नहीं। मठ मंदिरों के लिए कितने? पैंतीस कानून। उद्देश्य क्या था? मठ मंदिरों के नाम पे जो जमीन है, मठ मंदिरों में केवल चढ़ावा ही नहीं होता, केवल कैश नहीं होता। बहुत सारे लोग सोना दान करते हैं, बहुत सारे लोग अपनी जमीन दान करते हैं, बहुत सारे लोग गाय देते हैं, बहुत सारे लोग अलग अलग तरीके से जिसकी जो श्रद्धा होती है अपना दान करते हैं। तो पैंतीस कानून बनाया गया मठ मंदिरों को कंट्रोल करने के लिए। संपत्ति इकट्ठा की गई, चढ़ावा लिया जाता है और क्या किया जाता है, वो जो संपत्ति है उस पर पहला हक किसका हो जाता है? अल्पसंख्यकों का। इसी तरीके से उन्नीस सौ चौरासी में एक और कानून बना यूनिवर्सिटीज पे अल्पसंख्यकों को दर्जा देने के लिए। बीएचयू बना था, उसके बाद अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बना था। बीएचयू को मेजॉरिटी यूनिवर्सिटी डिक्लेयर नहीं किया गया, लेकिन उन्नीस सौ चौरासी में एक कानून बना के अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को अल्पसंख्यक दर्जा दे दिया गया और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की जितनी प्रॉपर्टी थी उस पर पहला कानून, पहला दर्जा किसका हो गया? अल्पसंख्यकों का। फिर उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ पचासी में सिटीजनशिप एक्ट में एक धारा जोड़ी गई, उसको कहते हैं सिक्स ए। सिक्स ए उद्देश्य क्या था? उस समय असम में लगभग साठ लाख बांग्लादेशी घुसपैठिए थे। उन घुसपैठियों को यह सेक्शन सिक्स ए के द्वारा सिटीजनशिप एक्ट में सेक्शन सिक्स ए जोड़ के उनको भा-, भारत का नागरिक बना दिया गया। यानी साठ लाख घुसपैठियों को एक साथ भारत की संपत्ति पे अधिकार मिल गया। फिर उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ इक्यानवे में एक और कानून बना, नाम क्या रखा है इसका? पूजा स्थल कानून। पूजा स्थल कानून नाम से लग रहा है कि पूजा स्थल के रख रखाव के लिए, नहीं, ये पूजा स्थल कानून बनाया गया कि जो बाबर, हुमायूं, तुगलक, गजनी, गोरी के समय में जिन मठ मंदिरों को तोड़ा गया था, जो मठ मंदिरों की संपत्ति पे कब्जा किया गया था, वो मठ मंदिरों की संपत्ति अल्पसंख्यकों के पास रहेगी, उसको कोई रिस्टोर नहीं कर पाएगा। तो उन्नीस सौ इक्यानवे में फिर एक कानून बनाया गया जिसको पूजा स्थल कानून कहते हैं। उन्नीस सौ बानवे एक और कानून बना, उसका नाम है एन सी एम, जिसको कहते हैं नेशनल माइनॉरिटी कमीशन एक्ट।
उद्देश्य क्या था? एक अलग से अल्पसंख्यक आयोग बनाया जाए, अलग से अल्पसंख्यक कल्याण मंत्रालय बनाया जाए और अल्पसंख्यकों को विशेष दर्जा दिया जाए, अल्पसंख्यकों को विशेष राहत दिया जाए। तो अल्पसंख्यक बहुसंख्यक का विभाजन चलता रहे, संपत्ति पे जो पहला अधिकार है अल्पसंख्यक को मिलता रहे, किसके माध्यम से? उन्नीस सौ बानवे के कानून से। फिर एक 2004 में एक और कानून बना, इसको कहते हैं National Commission for Minority Education Institution Act, NCMEIA। उद्देश्य क्या था? भारत के कई सारी यूनिवर्सिटीज़ को माइनॉरिटी यूनिवर्सिटी डिक्लेयर कर दिया गया, यानी जो माइनॉरिटी यूनिवर्सिटी की संपत्ति थी उस पर किसका कब्जा हो गया? अल्पसंख्यकों का। उससे भी बात नहीं बनी। 2012, 2012 में All India Muslim Personal Law Board की एक बैठक होती है Rahul Gandhi जी के साथ। All India Muslim Personal Law Board कहता है कि जो राइट टू एजुकेशन एक्ट है इससे आप मदरसों को निकाल दीजिए। राइट टू एजुकेशन एक्ट आठवीं तक के सभी स्कूलों में लागू होता था 2012 तक, लेकिन पर्सनल लॉ बोर्ड कहता है कि आप मदरसों को इससे बाहर निकालिए। 2012 में एक संशोधन किया जाता है कानून में और मदरसों को बाहर निकाल दिया जाता है। तो आज की डेट में मदरसों के पास कितनी प्रॉपर्टी है सरकार को नहीं पता, मदरसों में कौन पढ़ा रहा है सरकार को नहीं पता, मदरसों में कौन सी किताब चल रही सरकार को नहीं पता। मदरसों को पूरी कंप्लीट ऑटोनॉमी देने की कोशिश की गई 2012 के कानून से। इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ कि जो अभी चर्चा हो रही है ना कि विरासत टैक्स लगेगा, मनमोहन सिंह जी ने बोला कि नहीं संपत्ति पे पहला अधिकार होगा, सैम पित्रोदा जी कह रहे हैं कि एक बाकायदा कानून बना देंगे, राहुल जी कह रहे हैं कि भाई प्रॉपर्टी का ऑडिट कराएंगे फिर उसको बांटेंगे। तो ये जो 10 कानून मैंने आपको बताया ये तो पहले से चल रहे हैं। समाधान क्या है? समाधान है इन कानूनों को ख़त्म करना पड़ेगा, इन कानूनों को वापस लेना पड़ेगा। जो उन्नीस सौ चौरानवे, अठारह सौ चौरानवे में लैंड एक्विजिशन एक्ट बना था, जिसके अंतर्गत हज़ारों एकड़ ज़मीन दे दी गई एक कम्युनिटी को, उसको वापस लेना पड़ेगा। सबकी 99 साल की लीज पूरी हो चुकी है। आर्टिकल 35 ए 370 खत्म हो चुका है। उन्नीस सौ चौवन में जो वक्फ एक्ट बना उसको ख़त्म करना पड़ेगा, उसकी जो हज़ारों एकड़ ज़मीन उसको वापस लेना पड़ेगा। मठ मंदिरों को कंट्रोल करने के लिए जो 35 कानून बना रखे हैं उस पर जो सरकार का कब्जा है वो सारे 35 कानून खत्म करने पड़ेंगे और उस ज़मीन को वापस मठ मंदिरों को देना पड़ेगा। उन्नीस सौ चौरासी में जो अलीगढ़ यूनिवर्सिटी को, एएमयू को माइनॉरिटी का दर्जा दिया गया, उसको ख़त्म करना पड़ेगा। वैसे उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया हुआ है, जजमेंट रिजर्व है, हमें पूरा भरोसा है कि सुप्रीम कोर्ट ही अल्पसंख्यक का दर्जा खत्म करेगा। उन्नीस सौ पचासी में जो सिक्स ए जोड़ा गया, सिक्स ए जोड़ के जो बांग्लादेशियों को नागरिकता दी गई, उसको ख़त्म करने के लिए उसको बाकायदा सिक्स ए को निकालना पड़ेगा। उन्नीस सौ इक्यानवे में जो प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट जोड़ा गया, प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट कानून आया, जिसके कारण काशी, मथुरा, भद्रकाली, भोजशाला, अटाला, जहाँ पे ऑलरेडी मुगलों के समय से जो गलत कब्जा था वो कब्जा बरकरार है, उसको वापस लेने के लिए उन्नीस सौ इक्यानवे कानून खत्म करना पड़ेगा। उन्नीस सौ बानवे का नेशनल माइनॉरिटी कमीशन एक्ट खत्म करना पड़ेगा। 2004 का जो फिर एक कानून बना दिया उसको खत्म करना पड़ेगा। भाई भारत में सब लोग समान है ना, सबको एक समान रहने दो, सबको भाई भाई बन के जीने दो। काहे लिए अल्पसंख्यक बहुसंख्यक का खेल खेल रहे हो? गरीबों की मदद करना है तो गरीबों के नाम पे करो, गरीबी के आधार पे करो, उसको धर्म रिलीजन के आधार पे बांट के क्यों मदद कर रहे हैं? एक तरीके से भारत में विभाजन की नींव क्यों कर रहे हैं? गरीब अगर वो मुस्लिम है तो ठीक है, उसकी मदद होनी चाहिए, लेकिन अल्पसंख्यक के नाम पे रिलीजन के आधार पे क्यों? वक्फ एक्ट अगर बनाना था तो सबके लिए बनाते, हिंदू के लिए वक्फ वक्फ एक्ट जैसा कानून नहीं है, जैन के लिए, जैन भी तो माइनॉरिटी, उसके लिए तो वक्फ एक्ट जैसा कानून नहीं है, बौद्ध भी माइनॉरिटी, उसके लिए वक्फ एक्ट जैसा कानून नहीं है, सिख है, सिख भी माइनॉरिटी, उसके लिए तो वक्फ एक्ट जैसा कानून नहीं है, क्रिश्चियन भी माइनॉरिटी, उसके लिए तो वक्फ एक्ट जैसा कानून नहीं है। तो एक कम्युनिटी को खुश करने के लिए कानून, मुझे लगता है ये जो पूरा खेल चल रहा है उसका एक ही कारण है, एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को संतुष्ट करना। भारत की जो सेकंड लार्जेस्ट मेजॉरिटी है, जो सेकंड लार्जेस्ट मेजॉरिटी है, उसको माइनॉरिटी के नाम पे उसको खुश रखना, माइनॉरिटी के नाम पे सारी सहूलियत देना, तरीका यही है, एक देश एक विधान। जो कानून हो वो सबके लिए हो, रिलीजन के आधार पर सारे कानून खत्म हो, यही तरीका है। अगर मेरा ये वीडियो ठीक लगे, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए। तुष्टीकरण बंद कराना है तो लोगों को जागरूक बनाना ही पड़ेगा। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, पाँच पाँच हज़ार Facebook फ्रेंड बनाइए और ऐसे जो वीडियोज़ होते हैं उनको अपने Facebook पे डालते रहिए, बहुत जल्दी पूरे देश में जागरूकता फैल जाएगी।